ठीक है, अब हम बात करते हैं कि सर फर्स्ट अप्रैल को एक्वायर एसेट्स एंड लाइबिलिटी था, एक अप्रैल को सारा काम चला। कहता है द एसेट्स ऑफ पी, यानी सर ये जो बैलेंस शीट है ऑलरेडी पी का है, तो कहता है इस कंपनी के जो एसेट्स हैं, assets of P limited to be valued as follow, यानी सर इसके एसेट्स के वैल्यूएशन की बात चल रही है कि इसका गुडविल जो हो जाएगा वो चालीस हजार का हो जाएगा, लैंड जो हो जाएगा बीस percent more than book value होने वाला है, प्लांट एंड मशीनरी इसका हो जाएगा ten percent less than the book value, sundry debtor आपका जो भी दे रहा है subject to five percent provision, debtor other books value, ठीक है, and other assets book value, बाकी के जो एसेट्स कोई बच गए हैं तो उसको जो ये वैल्यू दे रखा है उसी पे ले लिया जाएगा। Purchase consideration to be discharge, बोला गया परचेज कंसिडरेशन को डिस्चार्ज किया जाएगा। तो अब देखो यहाँ कहीं मेथड नहीं बोलेगा कि कौन सा मेथड लगाना है, आपको खुद सोचना है, समझना है कि कौन सा मेथड लग रहा है। बोला गया कि परचेज कंसिडरेशन डिस्चार्ज, जो भी परचेज कंसिडरेशन डिस्चार्ज होगा, पहले ये तो बताओ परचेज कंसिडरेशन है कितना, तो इसमें कौन सा वाला मेथड लग रहा है सोचो। परचेज कंसिडरेशन बोला गया कि जो भी परचेज कंसिडरेशन बनता होगा उसको हम तीस हजार इक्विटी शेयर दे देंगे और फिर हम प्रेफरेंस शेयर दे देंगे और बाकी का कैश दे देंगे, जो भी बनता हो। डिबेंचर होल्डर को हम क्या करेंगे sir, sufficient number of debenture दे देंगे, सौ रुपए ईच प्रीमियम। कहता है debenture holder P limited discharge issue sufficient twelve percent debenture hundred rupees each at a premium, भाई डिबेंचर होल्डर को ही दे देंगे। Expense dissolution P limited amount बारह हजार, तो इसी ने पे किया है। यू आर रिक्वायर्ड, क्या कर रहे हैं, required to prepare realisation account, preference share holder account, equity share holder account, bank account और बुक्स पी के लिए P and journal entry of S, यानी सर बायर की जर्नल एंट्री पूछ लिया और सेलर का लेजर पूछ लिया। समझ में आ रही है बात आपको, क्वेश्चन समझ में आया सबको? तो अब यहाँ पे सबसे पहले हम क्या बना लेते हैं सर, रियलाइजेशन बना लेते हैं। बड़ा फटाफट से हो जाएगा सवाल, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत जल्दी हो जाएगा ये सवाल, कोई दिक्कत नहीं है। Sir buy back right issue, भैया जो चल रहा है पहले आप उसे देखें। पुरानी वीडियो में मैंने बाय बैक डाल रखा है, राइट इशू भी डाला हुआ है। जिन बच्चों को बहुत जल्दी जल्दी करना है तो कंसोलिडेशन भी डाला हुआ है, फोल्डर के अंदर अपडेट कर दिया है, बाय बैक भी, राइट इशू भी, जितने भी चैप्टर है तो वो कर सकते हैं। लाइव क्लास में तो हम एक शेड्यूल के तौर पे ही चलेंगे, और जिसको जैसे कि टाइम मिल रहा है, जिन बच्चों ने सिलेबस को खत्म कर लिया है पहले से, जो हम साथ साथ चल रहे हैं, तो वो उनमें से भी कर ले तो कोई बुराई है नहीं। कुछ बच्चों का कहना था सर डिबेंचर के अंदर आपने क्वेश्चन तो कराया ही नहीं, तो मैंने अपने एग्जाम्पल लिए थे, बाकी आप टेन ईयर के क्वेश्चंस को कर सकते हो, या जो भी किताब आप व्हाट एवर कैरी कर रहे हो उस किताब से भी आप कर सकते हो, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। ऐसा एक भी क्वेश्चन नहीं है जो कि रुक जाएगा आपका। तो मैंने उसको इसी हिसाब से ही कराया था कि आपके सारे किताब के क्वेश्चंस हो जाए, ठीक है ना।
चलिए पहले रियलाइजेशन बना लेते हैं। सर रियलाइजेशन बनाने से पहले एक चीज और भी करना था हमें। रियलाइजेशन से पहले एक काम और करना था। ओहो कहाँ गया, ये दिक्कत होती है इन लोगों को काम। चलो यही लेते हैं। चलिए सर रियलाइजेशन से पहले हमें निकालना पड़ेगा क्या, परचेज कंसिडरेशन। अब सर परचेज कंसिडरेशन कैसे निकाला जाएगा? सर परचेज कंसिडरेशन जो निकाला जाएगा, यहाँ पे लिखेंगे हम एसेट्स और यहाँ लेस कर देते हैं लाइबिलिटी, क्योंकि इसके अंदर आपका लगेगा net assets method, payment method तो लग नहीं रहा। तो सर एसेट्स के अंदर गुडविल कहता है चालीस हजार, तो आप बताते जाइएगा सर गुडविल कितना आएगा हमारा। और आगे क्या कह रहा था क्वेश्चन में, गुडविल चालीस हजार, और कहता है land and building, sir land and building twenty percent ज्यादा, तो बताइए ट्वेंटी परसेंट ज्यादा कितना होता है लैंड एंड बिल्डिंग का। पहले से लैंड एंड बिल्डिंग हमारा दे रखा है दो लाख पच्चीस हजार, दो पच्चीस का ट्वेंटी परसेंट ज्यादा।
पैंतालीस हजार प्लस कर देंगे दो सत्तर। इसके अगला क्या था हमारा? प्लांट एंड, इसके बारे में क्या कह रहा है? देखिए प्लांट एंड मशीनरी के बारे में कह रहा है दस परसेंट लेस कर देंगे, तीन लाख का दस परसेंट लेस करेंगे तो ये भी दो सत्तर आ जाएगा। इसके बाद क्या था हमारा? डेटर। सर डेटर पे क्या कहता है? डेटर पे कहता है सब्जेक्ट टू प्रोविजन रहेगा। प्लांट एंड मशीनरी के बाद देखा जाए तो हम बात करें प्लांट एंड मशीनरी हो गया। अब कहता है डेटर पे पांच परसेंट का प्रोविजन बना दो, तो डेटर है कितने का? डेटर अगर आप ध्यान से देखो क्वेश्चन में एक अस्सी का है ना, तो पांच परसेंट प्रोविजन बना देंगे तो एक इकहत्तर बचेगा। तो पांच परसेंट प्रोविजन बनाने के बाद एक इकहत्तर बचेगा। पांच परसेंट, एक लाख हमारा कितने का था? अस्सी का, इसमें से माइनस पांच परसेंट कर दोगे तो एक इकहत्तर। आगे कहता है जितने भी अदर एसेट्स हैं ना आपके, उसको सभी को ले लो अपने बुक वैल्यू पे, उसका कोई मार्केट वैल्यू है ही नहीं। तो अदर एसेट्स में गुडविल हो गया, लैंड बिल्डिंग हो गया, प्लांट एंड मशीनरी हो गया, फर्नीचर रह गया। कितने का फर्नीचर? फर्नीचर टेन परसेंट लेस है। प्लांट एंड मशीनरी और फर्नीचर भी टेन परसेंट लेस है, तो चार हजार इस पे भी माइनस हो जाएगा तो छत्तीस हो जाएगा। ठीक है ना, चालीस हजार में से माइनस चार हजार हो जाएगा तो छत्तीस हो जाएगा। ठीक है, चलिए सर आगे देखते हैं। अदर बुक में फर्नीचर का स्टॉक सेम आ जाएगा अस्सी हजार रुपए का। स्टॉक कितने का आ गया? और आगे है कैश एट बैंक, तो बैंक भी लेंगे ही जब ना बोला हो, तो बैंक कितने का है? तीस हजार। ये टोटल एसेट्स हो जाता है हमारा चार लाख दो सत्तर, दो सत्तर, वन सेवेंटी वन, छत्तीस हजार, अस्सी हजार, तीस हजार। सर बारह लाख फिफ्टी सेवन थाउजेंड लेस कर दो लाइबिलिटी, जिसमें से क्या है डिबेंचर। लाइबिलिटी की बात करें तो सर लाइबिलिटी में ये नहीं लेना, ये नहीं लेना, ये नहीं लेना, ये नहीं लेना, सिर्फ क्या लेंगे डिबेंचर, पीएफ और क्रेडिटर। तो डिबेंचर एक पैंसठ और पीएफ कितना है? प्रोविडेंट फंड पैंतालीस। अब कुछ बच्चों का ना एक डाउट रहता है सर प्रोविडेंट फंड और रिजर्व फंड एक ही तो होता है। नहीं, प्रोविडेंट फंड हमारा लाइबिलिटी है, जहां प्रोविडेंट फंड लाइबिलिटी है, बाकी किसी का भी फंड लगता है तो वो रिजर्व का पार्ट माना जाता है। इसके बाद क्या था? क्रेडिटर। कितने का क्रेडिटर? सेवेंटी सेवन, सेवेंटी फाइव।
चलिए सर इसमें से माइनस कर देते हैं, बारह लाख सत्तावन हजार में से minus one sixty five minus forty five minus पिचहत्तर हजार, तो ये आ गया नौ लाख बहत्तर हजार। और कुछ रह तो नहीं गया? देखिए पीसी क्या आ रहा है? पीसी कहाँ मिलेगा? पीसी रियलाइजेशन में। किसी को डाउट यहां तक? 970 गुनगुन ने जवाब दे दिया था, गुनगुन ने पहला भी जवाब दे दिया था, 270 सभी का जवाब आ रहा था।
स्टाफ प्रोविडेंट फंड भी लिखा था आपने साइड में।
मैंने ये पीसी निकाला है, अभी रियलाइजेशन तो बनाया ही नहीं है। और प्रोविडेंट फंड मैंने लाइबिलिटी में लिखा तो है पीएफ के नाम से। सर पीएफ क्या है? PF is provident fund. Provident fund क्या होता है? वो पैसा जिसके लिए हम क्या करते हैं कि आप जो हमारा एम्प्लॉय होता है तो एम्प्लॉय के सैलरी में से काट के अपने पास जमा करके गवर्नमेंट के पास जमा कराते हैं, उसे पीएफ मैंने शॉर्ट फॉर्म में बोल दिया, वैसे होता प्रोविडेंट फंड है। एक बार दिखाओ, दिखाओ।
लाख नौ लाख में लिखा।
हम्म,
आपने नौ लाख में लिखा है, नौ लाख पैंतालीस सौ लिखा है।
पकड़ो पकड़ो पकड़ो, एक बार टोटल देख लेते हैं। 4 लाख, अरे ये 4 लाख कर दिया, एक गलती हो गई, ये 40,000 है। जब मैं करता हूं तो ऑफलाइन वाले बच्चे तो और सोते हैं। कैलकुलेटर कितने बच्चों के पास नहीं है? अगर आज क्लास से बाहर निकाल दूं तो कोई बुराई तो है नहीं, जिन बच्चों के पास कैलकुलेटर नहीं है।
नौ सत्तर। कल वाली क्लास में सभी बच्चे कैलकुलेटर लेके आए, और स्पेशली फोन को तो मत निकालो, ये झुंझुना मत निकाला करो मेरे सामने, तो उठा के फेंक दूंगा मैं। Nine eighty seven ninety seven total एक बार चेक करो। और लाइबिलिटी में सब कुछ ले लिया, क्रेडिटर पिछहत्तर पैंतालीस पैंसठ, पिछहत्तर पैंतालीस पैंसठ,
लाइबिलिटी में प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट के लिए नौ हज़ार।
कितने?
नौ हज़ार। लाइबिलिटी में क्या?
बैंक इन्होंने अठारह लिए।
तो हमारे पास बैंक कितना है देखो ना। The expense of dissolution P limited amount बारह हजार, ठीक है ठीक है। अब देखो यहाँ पे ना पेड बाय सेलर, एक चीज और ध्यान रखना, अगर ये एक्सपेंस डिसोल्यूशन का सेलर पेड करता है और हम हमेशा मानते हैं कि सेलर ही लेगा, तो ऐसे सिचुएशन में क्या होगा कि उसका कैश का बैलेंस अल्टीमेटली कम ही बचेगा, मार्केट वैल्यू देखा जाए तो। हमें यहाँ पे क्या करना चाहिए सर, कैश में भी कितना लेना चाहिए, सिर्फ बारह हजार माइनस करके अठारह, और यहाँ बारह माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा, पिचासी, एट एट nine eighty five, eight eighty five, छह लाख। अब आगे देखना, अब एक चीज आप ऑब्जर्व कर रहे हो, एक चीज नोटिस कर रहे हो, अगर आपका पीसी गलत तो सारा गलत, आपको नंबर जीरो ही मिलेंगे उस केस में। यानी पीसी आपका, क्योंकि पीसी गलत होगा तो आपकी अगर बायर की बुक भी बनाओगे तो जनरल एंट्री भी गलत होगा, ठीक है ना। और उसके साथ अब मैं थोड़ा सा क्लियर कर दूं जो चेंजेस किया है थोड़ा सा देखो। इसके अंदर क्या था, सेलर जो था ना, सेलर वो रियलाइजेशन का एक्सपेंस पेड कर रहा था, रियलाइजेशन का एक्सपेंस पेड कर रहा था, कितने कर रहा था, बारह हजार। तो हमारे पास तीस हजार जब बैलेंस था तो सेलर अपने घर से थोड़ी पैसे लाएगा, इसी तीस में से बारह पेड कर रहा होगा, तो इसलिए मैंने बोला भैया इसका अठारह बच गया, और बैंक में कितने दिखा दिए मैंने, अठारह हजार रुपए, ठीक है। अभी सेलर की बुक बनाऊंगा तो देखना वहां पे मैं रियलाइजेशन में इसके खर्चे डालूंगा, ठीक है। अब पीसी डिस्चार्ज के लिए ये क्या कहता है सर, पीसी डिस्चार्ज के लिए क्या कहता है, इसको नीट एंड क्लीन कर देते हैं एक बार।
सर पीसी डिस्चार्ज के लिए क्या कहता है? पीसी डिस्चार्ज के केस में कहता है the purchase consideration discharge by issue thirty thousand equity share ten rupees each at a premium ten percent. यानी हम पहले तीस हजार इक्विटी शेयर इशू कर देते हैं, परचेज कंसिडरेशन निकालते हैं, इशू थर्टी थाउजेंड और सर थर्टी थाउजेंड इक्विटी शेयर और दस रुपए और इन सभी के ऊपर और भी प्रीमियम भी रहेगा। कितने परसेंट प्रीमियम रहेगा सर? प्लस दस परसेंट का प्रीमियम, दस परसेंट का ही है ना, दस परसेंट का प्रीमियम। तो देखा जाए तो तीन लाख तीस हजार और हमें छह लाख कंप्लीट करना है, जिसमें से तीन तीस तो मिल गए क्या इक्विटी शेयर। और प्रेफरेंस शेयर को क्या कहता है देखते हैं। प्रेफरेंस शेयर को देखना, मुझे आप बताना कि प्रेफरेंस शेयर कहता है ग्यारह सौ प्रेफरेंस शेयर देंगे और देंगे सौ रुपए का एक, तो ग्यारह सौ दस परसेंट वाला प्रेफरेंस शेयर दिया जाएगा, तो टेन परसेंट प्रेफरेंस शेयर है ग्यारह सौ और इंटू में सौ रुपए का एक, तो कितना होगा, समझे? अब अगर हम टोटल करें तो छह लाख तो नहीं बन रहे। तो आगे सवाल में क्या कहता है, आगे सवाल में कहता है बैलेंस जो भी बच जाएगा ना देने लेने का, उसको किसमें कर देंगे पेमेंट हम, कैश। तो बताइए कैश कितना होगा, यानी इसका टोटल छह लाख होना चाहिए, चार चालीस, एक लाख साठ हजार, एक लाख साठ हजार। बताइए यहां तक कोई डाउट? एक लाख साठ हजार, किसी को दिक्कत यहां तक? यहां तक क्लियर है? चलिए अब हम क्या बना ले, रियलाइजेशन। रियलाइजेशन देखो फटाफट बन जाएगा, सारे के सारे एसेट्स लिख लो। टू सन्ड्री एसेट्स क्या क्या है, गुडविल कितने का है सर गुडविल, साठ हजार। लैंड एंड बिल्डिंग दो लाख पच्चीस हजार। सर यहां पे कौन सा वैल्यू बोला था लिखने को, यानी यही वाला, मार्केट वैल्यू से कोई लेना देना नहीं है। प्लांट एंड मशीनरी तीन लाख, प्लांट एंड मशीनरी के बाद फर्नीचर चालीस हजार, फर्नीचर के बाद स्टॉक अस्सी हजार, स्टॉक के बाद डेटर कितने, एक लाख अस्सी हजार। उसके बाद कैश, सर कैश कितने का है, तीस। सारा बुक वैल्यू लेंगे। अब ये मत सोचना सर पेमेंट किया था वो भी तो माइनस करो, नहीं करेंगे भाई माइनस, क्योंकि बुक वैल्यू पे इसको लेना है सारा, ठीक है। अब लाइबिलिटी की बात करते हैं, बाय साइड में सन्ड्री लाइबिलिटी, थोड़ा फास्ट करवा रहा हूं मैं, दोबारा रिपीट कर दूंगा। लाइबिलिटी में क्या आएगा, डिबेंचर, डिबेंचर कितने का है सर, एक पैंसठ। डिबेंचर के बाद क्या है? स्टाफ पीएफ प्रोविडेंट फंड पैंतालीस हजार। इसके बाद क्रेडिटर सेवेंटी फाइव थाउजेंड, बस। उसके बाद क्या करते हैं हम, पीसी लिख देते हैं यहाँ, है ना। तो बाय परचेज कंसिडरेशन की जगह पे बाय कौन सी कंपनी है भाई ये? एस लिमिटेड, एस लिमिटेड और ब्रैकेट में पीसी कितने? छह लाख, ठीक है। रियलाइजेशन का खर्चा हुआ था, सवाल में कह रहा था रियलाइजेशन का खर्चा किया है, तो रियलाइजेशन का खर्चा सेलर ने पेड किया है, तो बैंक से कितने रुपए? बारह सौ। पहले यहां तक देखिए, कोई दिक्कत है यहां तक? दोबारा देख लें एक बार, पूरा समझ लेते हैं एक बार, पहले क्वेश्चंस भी समझ लेते हैं, क्योंकि देखो मैं तो एक से दो बार समझा रहा हूं, फिर आपको फिर ये अच्छे से देखना होगा, फिर समझना होगा, फिर करना होगा। जब तक प्रैक्टिस नहीं करोगे तो ये, ये सारे क्वेश्चंस आपके टेन ईयर में गिवन है, तो मैं टेन ईयर का करवा रहा हूं, तो हर बच्चों के पास ये क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए तो गिवन ही होगा। तो सीधी बात है, सबके पास टेन ईयर आ चुका है, मार्केट में जाके आप ले सकते हैं, ठीक है। अब देखिए, सबसे पहले मैं सवाल को शुरू से बिल्कुल समझा रहा हूं, आप समझना। हमें कुछ लाइबिलिटी, कुछ एसेट्स दिया, कुछ एडजस्टमेंट दिया। एडजस्टमेंट में कुछ एसेट्स के बारे में उसका मार्केट वैल्यू बता दिया गया और कुछ एसेट्स को बोला गया उसके बुक वैल्यू पे ले लो। और उसके बाद दूसरा एडजस्टमेंट में कह दिया गया कि पीसी को ऐसे डिस्चार्ज करोगे, यानी परचेज कंसिडरेशन जो निकाला जाएगा वो कैसे निकाला जाएगा, नेट एसेट्स मेथड से। हमने क्या किया, यहाँ पे सारे के सारे एसेट्स टोटल कर लिए जो भी दे रहा था, माइनस लाइबिलिटी कर दिया, तो हमारा परचेज कंसिडरेशन निकल के आ गया। अब परचेज कंसिडरेशन को डिस्चार्ज करने की बात कही गई थी और कहा गया था क्या क्या करना है परचेज कंसिडरेशन के साथ। कहता है भाई साहब तीन हजार इक्विटी शेयर कैपिटल दे दो दस लाख, तो इसका मतलब सर तीन लाख का दे रहे हैं, लेकिन बोला ऐसे नहीं देना, उसके ऊपर दस परसेंट प्रीमियम भी लो। तो मतलब हमने उसको इक्विटी शेयर कितने का दे दिया, तीन लाख तीस हजार का, जो कि हमारे इसके अंदर हमारा इक्विटी शेयर कैपिटल आ गया तीन लाख तीस हजार। बोलता है प्रेफरेंस शेयर कितने दे दो सर, ग्यारह सौ प्रेफरेंस शेयर मात्र दे दो। अब मैंने चेक किया प्रीमियम पे भी है, बोला ना भाई ना प्रीमियम पे नहीं है ग्यारह सौ। चलो भाई साहब ग्यारह सौ दे दिया, तो मैंने कितने दे दिए यहाँ प्रेफरेंस शेयर, एक दस। उसके बाद देखा गया तो बैलेंस बोलता है कैश, तो जो मैंने छह लाख पीसी था ना यहाँ लिखा, और इसमें से इन दोनों को माइनस कर दिया इस छह लाख में से, तो जो बैलेंसिंग फिगर निकल के आया वो क्या निकल के आ गया हमारा कैश आ गया। ये तो पीसी डिस्चार्ज की बात हो गई। अब हमने रियलाइजेशन बनाया, रियलाइजेशन में क्या करा, सारे के सारे एसेट्स बुक वैल्यू लिख दिए, सारे के सारे लाइबिलिटी। लाइबिलिटी में हमारा ये वाला पार्ट तो हमारा लाइबिलिटी का हिस्सा होता ही नहीं है, तो इक्विटी शेयर होल्डर फंड का पार्ट हो जाता है, तो मैंने सारे लाइबिलिटी एसेट्स लिख दिया।
यहाँ पे मैंने पीसी को जो भी पेमेंट करना था पूरा पीसी लिख दिया और रियलाइजेशन एक्सपेंस पेमेंट का मैंने यहाँ पे एंट्री डाल दिया है और कुछ ऐसा नहीं करा है। Debenture of P limited discharge by issue of sufficient number of debenture ten rupees each at a premium in S limited. तो इस डिबेंचर वाले का कोई रोल नहीं होता, ये बुक्स ऑफ बायर के लिए सिर्फ जनरल एंट्री के काम आता है, सेलर का कोई मतलब ही नहीं रहता इस डिबेंचर में, क्योंकि मैंने डिबेंचर तो यहाँ पे ले ही लिया है उसका। समझे बात आप? अब मुद्दे की बात यहाँ पे आएगी, सर यहाँ पे कुछ और भी बनाना पड़ेगा। जी हाँ, यहाँ पे अकाउंट बनाना पड़ेगा ना, यहाँ पे दो अकाउंट और बनाने पड़ेंगे सर। कौन सा? एक इक्विटी शेयर होल्डर, कौन कौन सा बोला हुआ है? आज जो नई हम नई बातें जो सीखने वाले हैं सवाल के अंदर वो आपको अभी नजर आ जाएगा। एक इक्विटी शेयर और कौन सा कौन सा बोल रहा था, बताया था अकाउंट, ये हो गया, ऊपर नहीं लिखते, पहले पर्टिकुलर लिख देते हैं। इक्विटी शेयर के बाद बैंक, और बैंक के बाद नहीं एक और था ना प्रेफरेंस शेयर भी, हाँ तो लीजिए तीनों अकाउंट आपके सामने है। मैं इसको थोड़ा सा और कंसाइज कर देता हूं। यहाँ ये हो गया इक्विटी शेयर कैप होल्डर, ये हो गया प्रेफरेंस शेयर होल्डर, और ये हो गया बैंक। ठीक है, अब इक्विटी शेयर होल्डर के अंदर बाय में आ जाएगा हमारा सबसे पहले क्या आ जाएगा सर बाय में इक्विटी शेयर कैपिटल। चलिए चेक करिए इक्विटी शेयर कैपिटल है कितना सर। सवाल में अगर आप देखो तो इक्विटी शेयर है चार लाख का और प्रेफरेंस शेयर है एक लाख का, तो इक्विटी शेयर आ गया हमारा चार लाख का, और प्रेफरेंस शेयर में बाय आ जाएगा, बाय प्रेफरेंस शेयर कैपिटल कितने का, एक लाख रुपए का। अब आ जाते हैं आगे, अब इसके अंदर आपको जनरल रिजर्व भी है सरप्लस भी है, पचास और अस्सी, तो ये कहां जाएगा बताओ? इक्विटी शेयर में जाएगा। जनरल रिजर्व है और क्या है हमारा बताओ, reserve and surplus. Equity general reserve कितने का था, पचास हजार, और रिजर्व एंड सरप्लस अस्सी हजार। ठीक है, चलिए सर अब इसके बाद और क्या देखते हैं, और तो कुछ नहीं है, लाइबिलिटी का सारा पार्ट आ जाता है और कुछ ऐसा है नहीं। बोला गया बैंक अकाउंट बनाइए, तो सर बैंक अकाउंट बनाने के लिए हमें बैंक के अंदर क्या लिख लेंगे, to balance BD. Sir to balance BD कितने का है, तीस हजार। और कुछ भी अब पहले यहाँ तक देखिए, मैंने बैलेंस शीट के आइटम को ट्रांसफर कर दिया। अब सबसे पहले देखा जाए तो ऐसे सिचुएशन में नंबर वन पे पता है किसको बंद करिएगा? प्रेफरेंस शेयर को। हमेशा रियलाइजेशन बंद करने से पहले आप प्रेफरेंस शेयर को बंद करिएगा। क्यों? प्रेफरेंस शेयर होल्डर को हमने क्या दे दिया? प्रेफरेंस शेयर कैपिटल दे दिया, दे दिया। लेकिन सर प्रेफरेंस शेयर कैपिटल कितने का दिया? देखिए प्रेफरेंस शेयर कैपिटल को कितना दिया? एक दस को। अब यहाँ पे आ जाएगा साहब मिसमैच, ये आ जाएगा एक दस और ये आ जाएगा एक दस। आप ध्यान रखिएगा, एक बात मैं कहने जा रहा हूँ उसको आप ध्यान से सुनिएगा। अगर प्रेफरेंस शेयर होल्डर को कम पैसे मिलेंगे तो भी जो भी बैलेंस जाएगा वो रियलाइजेशन में जाएगा, ज्यादा पैसे मिलेंगे यानी कहने का मतलब प्रेफरेंस शेयर होल्डर के अकाउंट में जो भी डिफरेंसेस आता है हमेशा कहां ट्रांसफर करना है आपको? रियलाइजेशन। पिछले सवाल के अंदर दोनों साइड पांच पांच लाख था इसलिए कुछ ट्रांसफर, तो यहाँ पे सर डिफरेंस किधर आ रहा है? बाय साइड में आ रहा है, तो बाय रियलाइजेशन के नाम से ट्रांसफर हो जाएगा दस हजार, और रियलाइजेशन में कहां चला जाएगा पता है? To preference share capital, to preference share capital कितना आ जाएगा हमारा? Preference share holder, sorry preference share holder, और ये आ गया दस हजार। समझ में आई बात अब? ठीक है, अब हम इस अकाउंट को बंद कर सकते हैं। लास्ट में इक्विटी शेयर होल्डर को बंद करना है। अब इस अकाउंट को बंद किया जा सकता है, तो इस अकाउंट को अगर हम बंद करें तो देख लेते हैं टोटल करके क्या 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 आ रहा है। तो एसेट्स में, एसेट्स का टोटल तो था ही हमारे पास, नौ पंद्रह ही आएगा, यही सारा उतारा है एज इट इज हमने, है ना, नौ लाख पंद्रह हजार। चलिए सर लॉस आ रहा है, प्रॉफिट आ रहा है एक पैंसठ, ये टू एटी फाइव, तो हमारा इधर का ही टोटल ज्यादा है नौ लाख सैंतीस हजार, नौ लाख सैंतीस हजार। और यहाँ से भी जो बैलेंस जाएगा वो कहाँ चला जाएगा? इक्विटी शेयर होल्डर के अंदर चला जाएगा। तो माइनस कर लेते हैं, अरे बावन हजार आ रहा है, चेक करिए क्या आ रहा है,
कैश में तीस हजार आ गया है तो एक्सपेंस में क्यों करा हमने बारह लाख?
उन्नीस पंद्रह लिखा है।
नौ पंद्रह है नहीं, बताइए। 52 52 52 52, ठीक है। तो आप ध्यान दीजिएगा, मैं थोड़ा सा पीसी जो पीछे एरर आया था ना, इसका पीसी ना यहाँ अठारह नहीं आना चाहिए, यहाँ पे पूरा तीस ही आना चाहिए। अगर हमने यहाँ पे एडजस्ट कर दिया है, कैसे एडजस्टमेंट मारे, कैसे एडजस्टमेंट, चलिए यहाँ गलत आ जाएगा लॉस। मैं एक काम कर रहा हूँ यहाँ पे थोड़ा सा ये एडजस्टमेंट मैं यहाँ पे बारह कर रहा हूँ ताकि आपका टैली हो जाए। मैं इसके ऊपर स्टार बना दूंगा, अभी समझाने का कोई फायदा ऐसा नहीं है, मैं इसको अलग से समझाऊंगा बारह क्यों लिया गया, इस क्वेश्चन को दोबारा मैं पीसी निकाल के बता दूंगा। अभी फिलहाल के लिए मैं ये कर देता हूँ और यहाँ पे चालीस है, मैं रीजन भी बताऊंगा, लॉजिक भी बताऊंगा, क्योंकि मुझे पहले ही पीसी थोड़ा सा लग रहा था कि उसे डायरेक्ट किया गया है तो मैं बता दूंगा। अभी सिर्फ आप इतना देखिए, पीसी हमारा चालीस रहेगा। अच्छा हाँ अठारह अठारह, अभी सिर्फ ये देखिए, मैं इसको क्लियर कर दूंगा। कल वाली क्लास में सबसे पहले मैं यही क्लियर करूंगा, क्योंकि अभी लिमिटेड टाइम है और ज़्यादा हम इस पर डिस्कस कर भी नहीं सकते अभी। चलिए सर, अब इक्विटी शेयर में हमारा चालीस हजार का क्या था, लॉस था, तो यहाँ आ जाएगा टू लॉस रियलाइजेशन से कितने आ जाएंगे, चालीस हजार। और यहाँ पे क्या आ जाएगा, इक्विटी शेयर कैपिटल, कितने का इक्विटी शेयर कैपिटल दिया था, याद होगा आपको, तीन तीस का, दोनों साइड देखते हैं, चार लाख, और कैश भी दिया ना हमने, कैश कितना दिया, एक लाख साठ हजार, चार लाख पचास हजार, अस्सी हजार, पांच तीस माइनस एक साठ, ये दोनों हो गया हमारा मैच। अब बैंक की बात कर लेते हैं। बैंक में सबसे पहले बाय साइड में आपका रियलाइजेशन का एक्सपेंस था सर, कितने का था, बारह हजार रुपए का। और फिर आपने इक्विटी शेयर होल्डर को भी पेमेंट किया है, आपने इक्विटी शेयर होल्डर को भी पेमेंट किया और कहीं से पैसा आया भी है क्या आपके पास? एक बार ही दिखाना।
छोड़िए बैंक अकाउंट अभी रहने दीजिए, ये अभी नहीं, ये अगली क्लास। आज की क्लास का देखो मैं कंक्लूजन बताऊं ना, तो मैं सिर्फ एक ही चीज कराना चाहता था आज, जो कि मैंने समझा दिया कि जब कभी भी प्रेफरेंस शेयर कैपिटल अकाउंट से, प्रेफरेंस शेयर कैपिटल अकाउंट से जब कभी भी कोई भी डिफरेंस आएगा तो उस डिफरेंस को हम कंपनसेट कैसे करेंगे सर? उस डिफरेंस को कंपनसेट करेंगे रियलाइजेशन से। हो सकता है रियलाइजेशन के डेबिट में जाए और रियलाइजेशन के क्रेडिट में जाए। इसका बैंक अकाउंट और एक पॉइंट मैंने आपको ये बोला है कि मैं ये आपको समझाऊंगा, जो कि अगली क्लास यानी कल वाली क्लास में हम सबसे पहले कर लेंगे। अब कुछ क्वेश्चंस मैं आपको होमवर्क के लिए भी देता हूं, जो कल करके आएंगे आप। एक आप सेवन करेंगे ट्राई, चाहे कोई भी हो टेन ईयर जिसके पास, उसमें सेवन ही क्वेश्चन मिलेगा आपको। क्वेश्चन सेवन ट्राई करेंगे एक। सेवन मैं बता देता हूं कौन सा है, यहाँ पे सेवन है कृष्णा लिमिटेड, चेक करिए इसमें देखना सीबीसीएस में सेवन कौन सा है, कि कौन सा क्वेश्चन है, सेवन ही है। तो इतनी देर से ढूंढ रहे थे एकदम देख देख के पेज पलट पलट के, भगवान जाने क्या करोगे आप। सेवन के बाद क्वेश्चन नंबर टेन करोगे, इलेवन तो कल दोबारा देख लेंगे एक बार। टेन है भाई, लिमिटेड नहीं है, टेन देख लो आप। टेन के बाद आप करोगे थर्टीन आशा लिमिटेड। बस ये क्वेश्चन कल वाली क्लास में करके आओगे। ये मैंने टेन ईयर का क्वेश्चन दिया है, आप सभी को टेन ईयर बाय करना है। टेन ईयर आपके नियर बाय शॉप पे मिल जाएगा। जिन बच्चों के पास टेन ईयर नहीं है आप ऑनलाइन सर्च करके ले सकते हो, नियर बाय बुक स्टोर पे आपको मिल जाएगा।